नमस्कार, Exclusive Samachar में आपका स्वागत है। आइए नजर डाल लेते हैं आज की विशेष खबर पर। मन की बात कार्यक्रम में PM Modi ने Coronavirus और Lockdown पर जनता के सामने रखे अपने विचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज अपने रेडियो कार्यक्रम मन की बात के जरिए देश को संबोधित किया। कार्यक्रम में PM Modi ने देश की जनता से Lockdown को लेकर माफी मांगते हुए कहा कि मैं सभी देशवासियों से क्षमा मांगता हूं। मुझे विश्वास है कि आप मुझे क्षमा करेंगे। आगे उन्होंने कहा, दूसरे देशों के हालात देखते हुए इस महामारी से बचने हेतु कुछ ऐसे फैसले लेने पड़े जिनकी वजह से जनता को परेशानी हुई। उन्होंने कहा कि Lockdown के चलते दिहाड़ी मजदूरों की बेहद भावुक करने वाली तस्वीरें सामने आ रही हैं। इस हेतु सभी गरीब भाई बहनों से क्षमा मांगता हूं। PM Modi ने कहा कि वे जनता की परेशानी समझते हैं, परंतु ऐसी विकट परिस्थिति में 130 करोड़ देशवासियों को बचाने के लिए इसके सिवा कोई और रास्ता नहीं था। पीएम ने कहा कि Corona के खिलाफ हमारी लड़ाई जीवन और मृत्यु के बीच की है। इस लड़ाई में हमें जीतना है। बता दें कि इस कार्यक्रम के दौरान पीएम ने Coronavirus को हराने वाले कुछ लोगों व डॉक्टरों से भी बात की। इसके साथ ही उन्होंने संचार एवं बैंकिंग सेवाएं बहाल रखने के लिए संचार और बैंकिंग सेवा कर्मियों के सहयोग के लिए आभार जताया। प्रधानमंत्री ने आगे सोशल डिस्टेंसिंग का अर्थ समझाते हुए कहा कि इसका अर्थ किसी को दुत्कारना नहीं है, बल्कि सोशल डिस्टेंसिंग भौतिक दूरी को बरकरार रखना है, न कि एक दूसरे से मन की दूरी बनाना। आगे उन्होंने कहा कि कुछ लोग संदिग्ध मरीजों से बुरा बर्ताव कर रहे हैं, ये बेहद दुखद है। अतः आपसे अपील है कि आप ऐसे लोगों के प्रति वैर भाव प्रकट ना करें। Exclusive Samachar आप सभी से अनुरोध करता है कि Coronavirus को लेकर कोई भी भ्रमित ना हो, प्रशासन द्वारा बनाए गए नियमों का पालन करें। Exclusive Samachar में आज के लिए इतना ही। ऐसी और खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।